नमस्कार मैं प्रियंका और आप देख रहे हैं एसे नियूज इंडिया आईए आची खबरों को देखते हैं नए वैरियन को लेकर सीम की चिंता मुख्यमंत्री बोले तैयारी पूरी है मगर इस वर से प्रात्ना करते हैं कि 36 गर में नया संक्रमन ना आए रायपूर के पुलीस लाइन हैलिपेट पर सीम भुपेस बगेल ने कोरोना के नए वैरियन्ट ओमी क्रोन को लेकर चिंता जाहिर की है उन्होंने नए वैरियन्ट के खत्रे से निपटने के सवाल के जवाब में कहा हमारी तैयारी पूरी है मगर इस वर से प्रातना करते हैं कि 36 गर में ये नया वैरियन्ट आए ही ना अगर आए तो हम सब उसके लिए तयार हैं उन्होंने ये बाते कोमा खान के दोरे पर रवाना होने से पहले कही दरसर सियम पगेर वीर नरायन सिंग की पुने तीथी के लिए कोमा खान में आईजित काईक्रम में सामिल होने के लिए गया है मुख्य मंत्री ने कहा कि 10 दिसंबर 857 को रायपूर के जैस्तम चौक में वीर नरायन सिंग जी को फासी दी गई आज दिन जन्म भूमी और कर्म भूमी की समाटी को नमन करने का है इस धर्ती में हमारा जन्म हुआ हम गर्व महसूस करते हैं देश में सुकुरवार को ओमिक्रोन के दो नए मामले सामने आया है गुजरात के जामनगर के दो लोग ओमिक्रोन संक्रमित पाए गया है बताया गया 72 वर्षिय सक्स 28 नमंबर को जिंबाववे से जाम्रामनगर आया था इसी सक्स में ओमिक्रोन की पुष्टी हुई थी अब इसी मरीज के संपर्थ में आई पत्नी और साला भी ओमिक्रोन से संक्रमित हो गए है 36 गर में कोरोना के मरीज फिर बढ़ने लगे है गुरुवार को प्रदेश भर में 40 नए लोगों में संक्रमन का पता चला है किसी मरीज की मौत की रिपोर्ट नहीं है लेकिन प्रदेश में एक्टिव कोरोना मरीजों की संख्या बढ़ कर 322 हो गई है इस समय प्रदेश का पॉजिविटी रेट 0.15 परतिसत है सबसे अधिक 99 मरीज रायगर और कोर्वा जिलों में मिले है रायपूर में 6 और धमतरी बिलास पूर्व जिलों में 3-3 मरीजों का पता चला है अभी प्रदेश में सबसे अधिक 57 एक्टिव केस रायपूर जिले में है तो आज के लिए इतना ही आगे तमाम खबनों के लिए जुरे रहमाए साथ धन्यवाद